Hello student, how are you? Again you're most welcome on your YouTube channel chemistry plus academy. I hope आप सभी अच्छे से होंगे, अपनी स्टडी को कंटिन्यू कर रहे होंगे। लास्ट के लेक्चर stereochemistry के लेक्चर नंबर सिक्स में हमने डिस्कस किया था असाइनमेंट ऑफ कॉन्फ़िगरेशन के बारे में, जहां हमने डीएल कॉन्फ़िगरेशन को डिस्कस किया था। उसके बाद हमने आरएस कॉन्फ़िगरेशन को डिस्कस किया था। तो आरएस कॉन्फ़िगरेशन में हमने दो टाइप से इस कॉन्फ़िगरेशन को असाइन किया था। एक हमारा था कायरलिटी रूल्स, एक हमारा था सीआईपी रूल्स, जहां पे हम कॉन इंगोल्ड पैरेलॉग रूल इसको हम कहेंगे। तो ये दोनों रूल्स हमने डिस्कस किए थे। I hope आपने उस वीडियो को अच्छे से वॉच किया होगा और उस टॉपिक को अच्छे से समझ लिया होगा। एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक थे। तो वैसे मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उस वीडियो का लिंक पेस्ट कर दिया है, तो आप यहाँ से भी लास्ट वीडियो को वॉच कर सकते हैं। आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं नेक्स्ट टॉपिक। तो इस लेक्चर में हम डिस्कस करेंगे geometrical isomerism के बारे में। तो आपने अभी तक पढ़ा है इनेंशियोमर्स क्या होते हैं, डायस्टेरोमर्स क्या होते हैं। उसके बाद हमने डिस्कस किया था कि जो भी कॉन्फ़िगरेशन थे उसको कैसे रिप्रेजेंट करते हैं, उसके बाद हमने कैसे इसको असाइन करते हैं, कैसे इसका नोमेनक्लेचर करते हैं। तो आज हम डिस्कस करेंगे geometrical isomerism के बारे में। ये भी एक बहुत ही इंपॉर्टेंट isomerism है, बहुत ही ईजी टॉपिक है ये, इसको आप अच्छे से देखिएगा। तो देखिए, सबसे पहले हम बात करते हैं geometrical isomer के अंदर क्या क्या इसमें कंडीशंस होनी चाहिए। तो देखिए, वे कंपाउंड जिनमें डबल बॉन्ड वाले कार्बन की दोनों वैलेंसी अलग अलग एटम्स या ग्रुप से अटैच होती है वो geometrical isomerism शो करेंगे। तो आपको सबसे पहले पता होना चाहिए कि geometrical isomerism शो करने के लिए किसी भी कंपाउंड के पास क्या कंडीशन होनी चाहिए। तो सबसे पहली कंडीशन मेन क्या है कि डबल बॉन्ड वाले कार्बन की दोनों वैलेंसी डिफरेंट डिफरेंट ग्रुप से अटैच होनी चाहिए, तो ही वो geometrical आइसोमर्स होंगे, अदरवाइज नहीं होंगे। ठीक है, अब देखिए इसमें क्या क्या कंडीशंस है। देखिए, कंपाउंड में डबल बॉन्ड प्रेजेंट होना चाहिए। तो सबसे पहली कंडीशन क्या है, डबल बॉन्ड तो होना चाहिए। डबल बॉन्ड है तो ही वो geometrical isomerism शो करने के लिए रिस्पॉन्सिबल है, अदरवाइज नहीं है। डबल बॉन्ड के कारण एक्सिस पर रोटेशन नहीं होता है, जिसे हम कहेंगे रेस्ट्रिक्टेड रोटेशन, मींस प्रतिबंधित घूर्णन। इसका मतलब यह है कि जब डबल बॉन्ड होगा कार्बन कार्बन में, आप देख सकते हैं यहाँ कार्बन कार्बन डबल बॉन्ड है। जब आप इस एक कार्बन को फिक्स करके आपने दूसरे कार्बन को रोटेट किया तो आप देख सकते हैं इसका रोटेशन होगा नहीं, क्योंकि वापस क्या अपनी पहले वाली स्थिति में आने का ट्राई करेगा, क्योंकि इसके अंदर क्या हो जाएगा, ऐंठन। ऐंठन का मतलब क्या होता है, वापस इसके अंदर पूर्वावस्था में आने का प्रयास करेगा ये। तो इसको बोलते हैं प्रतिबंधित घूर्णन या रेस्ट्रिक्टेड रोटेशन इसको हम कहेंगे। और यदि मान लीजिएगा कंपाउंड में रेस्ट्रिक्टेड रोटेशन होता है तो कार्बन कार्बन का रोटेशन नहीं होगा, ग्रुप्स की पोजीशन चेंज नहीं होगी, ग्रुप्स क्या होंगे, रिजिड रहेंगे, इसीलिए ये geometrical isomerism में शो करेगा। इसका मतलब डबल बॉन्ड के कारण रेस्ट्रिक्टेड रोटेशन होना चाहिए, तभी ये isomerism में शो करेंगे। अब देखिए, डबल बॉन्ड वाले जो कार्बन है उसकी दोनों वैलेंसी सेम ग्रुप से अटैच नहीं होनी चाहिए। इसका मतलब क्या है, जो कार्बन कार्बन डबल बॉन्ड है, ठीक है, उसकी दोनों वैलेंसी जो है ना उस पर सेम ग्रुप नहीं होने चाहिए, ए बी इस टाइप से डिफरेंट डिफरेंट ग्रुप होने चाहिए तो ही वो geometrical isomerism शो करेंगे, अदरवाइज शो नहीं करेंगे। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर डबल बॉन्ड वाले ग्रुप दोनों डिफरेंट डिफरेंट ग्रुप से इसमें अटैच होते हैं, ठीक है ना। अब देखिए geometrical isomerism में तीन टाइप से हम डिस्कस करेंगे। एक तो होता है cis trans isomerism, एक होगा E-Z isomerism, एक होगा Syn-Anti isomerism. तीन टाइप की isomerism यहाँ पर शो होती है, ठीक है ना। तो इन तीनों के कैसे नोमेनक्लेचर करते हैं, क्या इसके एग्जांपल्स होते हैं, वो हम डिस्कस करेंगे आज के लेक्चर में। तो देखिए सबसे पहला है cis trans isomerism. तो आप देखिए इसमें बहुत ही सिंपल सा है, यदि सेम ग्रुप सेम साइड में हो तो इसे सिस आइसोमर कहेंगे और सेम ग्रुप ऑपोजिट साइड में हो तो इसको हम क्या कहेंगे, ट्रांस आइसोमर कहेंगे। ये इसके अंदर इसका कंडीशंस होती है। तो आपको देखना है सेम ग्रुप किस साइड में, सेम साइड में है तो सिस, ऑपोजिट साइड में है तो ट्रांस। तो ये है cis trans isomerism में। अब इसके एग्जाम्पल आप देखिएगा, सपोज एग्जाम्पल है, यहां पर देखिए ये ए ए ग्रुप दोनों सेम टाइप के ग्रुप है, सेम साइड में है, और ये ए ए ग्रुप क्या है, सेम साइड के दोनों क्या है, ऑपोजिट साइड में, सेम टाइप के ग्रुप ऑपोजिट साइड में, तो इसको बोलेंगे सिस, इसको बोलेंगे हम ट्रांस। तो इस टाइप से आप cis trans isomer को डिफरेंशिएट कर सकते हैं। एक और देखिए, cis trans isomerism के लिए कंपाउंड में कम से कम दो ग्रुप सेम होने चाहिए। ध्यान रखें इस चीज को आप कि यदि आप cis trans isomerism शो कर रहे हैं तो कंपाउंड में कम से कम दो ग्रुप सेम होने चाहिए। जैसे मान लीजिएगा हम बात करते हैं यहाँ पर, इस एग्जाम्पल में देखिए ये Cl है, ये Cl है, दो ग्रुप यहाँ पर क्या है, सेम टाइप के हैं, तो ये होने चाहिए। और इसके अलावा बाकी ये दोनों ग्रुप अलग-अलग हो सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं इसके अंदर, बाकी दो ग्रुप इसके अंदर सेम होने चाहिए। यदि आपने इसमें चारों ग्रुप को अलग-अलग कर दिया तो उस कंडीशन में cis trans isomerism में शो करना थोड़ा सा पॉसिबल नहीं होगा, मुश्किल हो जाएगा। उस कंडीशन में हम E-Z isomer हम यूज करेंगे। वो E Z कैसे होता है इसके बाद हम डिस्कस करेंगे। तो इसका मतलब क्या है, cis trans isomerism के लिए कंपाउंड में कम से कम दो ग्रुप सेम होने चाहिए। अब आप देखिए इस एग्जांपल को, ये देखिए सिस वन टू डाइक्लोरोइथीन है। देखो ये तो वन, ये टू डाइक्लोरोइथीन है। अब दोनों Cl क्या है, सेम साइड में, दोनों H सेम साइड में, तो इसको बोलेंगे सिस बोलेंगे। अब यहाँ पर देखिए दोनों Cl क्या ऑपोजिट साइड में, इसको हम कहेंगे ट्रांस कहेंगे। आई थिंक आप समझ रहे हैं इस चीज को। इसी टाइप से देखिए इस कंपाउंड में दोनों सी एच थ्री क्या है, सेम साइड में, एच यहाँ पर क्या है, सेम साइड में, इसको बोलेंगे सिस। अब इसका नेम देखिएगा, आप नंबरिंग करोगे यहाँ से वन टू थ्री फोर, तो इसका नेम हो जाएगा सिस ब्यूट टू ईन। इसके बाद ये है ट्रांस ब्यूट टू ईन, क्योंकि यहाँ पर दोनों सी एच थ्री ग्रुप है या फिर दोनों हाइड्रोजन एटम है वो ऑपोजिट साइड में अवेलेबल है, इसको हम कहेंगे ट्रांस ब्यूट टू ईन। तो इस टाइप से cis trans isomer को शो कर सकते हैं।
इसके बाद देखिए नेक्स्ट एग्जांपल, यहाँ पर एक कार्बन कार्बन डबल बॉन्ड है, ये दोनों एच सेम साइड में है, दोनों COH क्या है सेम साइड में है, तो इसको हम कहेंगे मैलिक एसिड। और इसका नाम देखिएगा सिस ब्यूटीन वन फोर डाइओइक एसिड। कैसे देखिएगा, ये वन है, ये टू है, ये थ्री है, ये फोर है। तो सिस कंडीशन का मतलब क्या है कि दोनों सेम टाइप में ग्रुप है। फिर ब्यूट टू इन है, साथ में वन फोर डाइओइक एसिड। इसी टाइप से यहाँ पर दोनों COH क्या है अपोजिट साइड में है, तो इसको हम कहेंगे ट्रांस आइसोमर, इसको बोलेंगे फ्यूमेरिक एसिड। क्या नेम है इसका, फ्यूमेरिक एसिड। तो इसका नेम हो जाएगा trans butene one four dioic acid. इसका इस टाइप से नोमेनक्लेचर हम कर सकते हैं। आई थिंक क्लियर है, समझ रहे हैं इस बात को। तो ध्यान दीजिएगा, यदि मान लीजिएगा दो इस कंपाउंड में दोनों COH ग्रुप या कार्बोक्सिलिक ग्रुप सेम साइड में, तो इसको बोलेंगे मैलिक एसिड। यदि ऑपोजिट साइड में इसको बोलते हैं फ्यूमेरिक। इसका मतलब सिस होता है मैलिक एसिड, ट्रांस होता है फ्यूमेरिक एसिड। दी एग्जाम में कई बार इसको पूछे जाते हैं क्वेश्चंस को, तो आप अच्छे से इसको आप समझिएगा और राइट डाउन कीजिएगा अपनी कॉपी के अंदर। इसके बाद देखिए नेक्स्ट एग्जाम्पल, यहाँ C H three C H double bond C H C O H, इसको बोलेंगे वैसे क्रोटोनिक और आइसोक्रोटोनिक। तो देखिए इसमें क्या है, यदि ये दोनों एच क्या है सेम साइड में, तो इसको बोलेंगे सिस, इसका नेम हो जाएगा cis but two enoic acid, इसका नेम हो जाएगा trans but two enoic acid, ये है trans but two enoic acid, okay. लेकिन जो सिस वाला होता है उसको तो बोलेंगे आइसोक्रोटोनिक एसिड और ट्रांस को हम बोलते हैं क्रोटोनिक एसिड। ये आप दोनों ध्यान रखें। तो इसके अंदर यदि ट्रांस वाली पोजीशन है तो बोलेंगे क्रोटोनिक एसिड, यदि सिस वाली पोजीशन है तो इसको बोलेंगे आइसोक्रोटोनिक एसिड, इसको हम कहेंगे। ये आपको बात थोड़ी सी ध्यान रखनी है, इंपॉर्टेंट है ये दोनों, मैलिक एसिड फ्यूमेरिक एसिड और क्रोटोनिक एसिड आइसोक्रोटोनिक एसिड के बारे में। तो देखिए यहाँ पर ये दो ग्रुप क्या है सेम टाइप के, बाकी दोनों डिफरेंट है। इसका मतलब cis-trans isomerism के लिए कंपाउंड में कम से कम दो ग्रुप सेम होने चाहिए, बाकी दो ग्रुप अलग अलग हो सकते हैं। इसके बाद देखिए नेक्स्ट है E-Z isomerism. तो आई थिंक आपने cis-trans isomerism को समझ लिया है, सिंपल सा है कि दोनों ग्रुप सेम साइड में सेम वाले ग्रुप तो सिस है, दोनों सेम ग्रुप डिफरेंट साइड में तो इसको बोलेंगे ट्रांस बोलेंगे। अब देखिए ई का मीन्स यहाँ पे होता है एंटीजेनिन और वो होता है ट्रांस जैसा, जेड का मीन्स होता है जुस्सा मेन, ये ए है यहाँ पर, इसको बोलेंगे सिस जैसा, ठीक है ना। तो ट्रांस जैसी अपीयरेंस होगी एंटीजेनिन में और सिस जैसी अपीयरेंस होगी जुसामेन में या फिर जेड में होगा। तो इस टाइप से आप इसको देखेंगे। अब देखो इसमें किस टाइप से इसका डिफाइन करेंगे हम, उसके एग्जाम्पल भी देखेंगे। यदि दोनों एटम्स की हायर प्रायोरिटी, ध्यान देना हायर प्रायोरिटी, हमने नेक्स्ट जो सॉरी लास्ट क्लास में डिस्कस किया था कि Priority order CIP rules, Cahn Ingold Prelog rules, जहां पर हमने प्रायोरिटी ऑर्डर डिफाइन किया था, वो कैसे किया था, हाईएस्ट एटॉमिक नंबर वाले को सबसे हाईएस्ट प्रायोरिटी देते हैं, उसके बाद लोएस्ट एटॉमिक नंबर वाले को लोएस्ट प्रायोरिटी देते हैं। तो वो हमने लास्ट लेक्चर में पूरा डिस्कस कर लिया। तो आपको प्रायोरिटी ऑर्डर निकालना आता है तो वो आप इसमें कर सकते हैं। अब आप देखिए, यदि दोनों एटम्स के हायर प्रायोरिटी वाले ग्रुप सेम साइड में हों तो उसे जेड आइसोमर, और दोनों एटम के हायर प्रायोरिटी वाले ग्रुप यदि ऑपोजिट साइड में हो तो इसको हम कहेंगे ई आइसोमर कहेंगे। और आपको पता है जेड का मीन्स क्या होता है, सिस जैसा, और ई का मीन्स क्या होता है, ट्रांस जैसा। तो आपको सबसे पहले प्रायोरिटी ऑर्डर डिफाइन करना है। यदि प्रायोरिटी ऑर्डर डिफाइन करने के बाद आप देखते हैं दोनों हाईएस्ट प्रायोरिटी वाले सेम साइड में है तो जेड है, और ऑपोजिट साइड में तो उसको बोलेंगे ई बोलेंगे। तो ई क्या है, ऑपोजिट मीन्स ट्रांस जैसा, जेड है सेम साइड मीन्स सिस जैसा। तो आप हर एक कार्बन पर देखेंगे, सबसे पहले देखिए ये कार्बन कार्बन डबल बॉन्ड है, इस डबल बॉन्ड में देखिएगा इस पर F है सी एल है। आपको पता है सी एल का एटॉमिक नंबर ज्यादा होता है तो उसको हम क्या करेंगे, वन नंबर, F को देंगे टू नंबर। इसी केस में यहाँ पर कार्बन है, इसमें ओ आर है, इसमें एन एच टू है, इसमें ऑक्सीजन कनेक्ट है, इसके अंदर नाइट्रोजन कनेक्ट है, तो ऑक्सीजन को आप देंगे वन नंबर, नाइट्रोजन को आप देंगे टू नंबर। तो आप देखिए इसके अंदर दोनों जो हायर प्रायोरिटी वाले ग्रुप सेम साइड में है तो इसको बोलेंगे जेड। तो this is the Z isomer. इसमें देखिए यहां पर इस कार्बन पर देखें तो F और Br, आपको पता है Br को हाईएस्ट प्रायोरिटी, F को लोएस्ट प्रायोरिटी। इसके बाद यहाँ पर OH, यहाँ पर क्या सी एच थ्री है, तो ऑक्सीजन को हाईएस्ट प्रायोरिटी, कार्बन को लोएस्ट प्रायोरिटी। तो ये दोनों क्या है, हाईएस्ट प्रायोरिटी वाले ग्रुप ऑपोजिट साइड में है, यहाँ पर दोनों लोएस्ट प्रायोरिटी वाले ग्रुप ऑपोजिट साइड में है, तो इसको बोलेंगे ई आइसोमर। इस टाइप से आप E-Z isomer को शो करेंगे। इसी टाइप से अनदर एग्जांपल आप देखिएगा, यहाँ पर कार्बन कार्बन डबल बॉन्ड है और इसमें देखिए ये सी एच थ्री है, इस कार्बन के साथ सी एच थ्री, ये एच। तो आपको पता है सी एच थ्री को आप वन नंबर देंगे, एच को टू नंबर, क्योंकि कार्बन का एटॉमिक नंबर ज्यादा होता है। यहाँ पे बी आर, यहाँ पर सी एल है, तो आपको पता है बी आर का एटॉमिक नंबर ज्यादा होता है, तो बी आर को फर्स्ट प्रायोरिटी, सी एल को सेकंड प्रायोरिटी। और यहाँ पर दोनों क्या है, हायर प्रायोरिटी वाले ग्रुप सेम साइड में, तो इसको बोलेंगे जेड। यहाँ पर देख लीजिएगा दोनों हायर प्रायोरिटी वाले ग्रुप के ऑपोजिट साइड में, तो इसको हम कहेंगे ई कहेंगे। तो इस टाइप से आप इसको डिफाइन करेंगे। और देखिएगा ये isomerism मींस E-Z isomerism कब शुरू होती है, जब सारे के सारे ग्रुप्स या चारों ग्रुप्स क्या होते हैं, डिफरेंट टाइप के होते हैं, तभी शो होती है, अदरवाइज शो नहीं होती है। ये आपको पता होना चाहिए। जब सभी सभी ग्रुप सेम डिफरेंट डिफरेंट है तभी ऐसा होगा, क्योंकि यदि दो ग्रुप सेम हो गए तो हम cis trans isomerism शो करेंगे। इसमें देखिए ये कार्बन है, एक आयोडीन, एक यहाँ पर कार्बन है, तो इसमें आयोडीन को देंगे वन नंबर, इसमें बी आर और सी एल तो बी आर को देंगे वन नंबर। दोनों क्या है, सेम साइड में हायर प्रायोरिटी वाले ग्रुप, इसका मतलब ये हो जाएगा जेड। और यहाँ पर दोनों हायर प्रायोरिटी वाले ग्रुप क्या है, ऑपोजिट साइड में है और लोएस्ट प्रायोरिटी वाले ग्रुप ऑपोजिट साइड में है, तो इसको बोलेंगे ई बोलेंगे। अब देखिए आप इसमें एक इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या है, तो इसको समझिएगा। cis trans और ई जेड कॉन्फ़िगरेशन में कोई रिलेशनशिप नहीं होता। इसका मतलब क्या है, हमने कहा कि सिस का मतलब सेम साइड में, ट्रांस का मतलब ऑपोजिट साइड में, तो इसका मीन्स नहीं है कि सिस वाला जेड होगा और ट्रांस वाला ई होगा। अभी हमने डिस्कस किया था कि जेड में हमेशा हायर प्रायोरिटी वाले ग्रुप्स जो होते हैं वो क्या होते हैं, सेम साइड में होते हैं। तो ये सिस जैसा होता है लेकिन सिस होता नहीं है, ये ट्रांस जैसा है लेकिन ट्रांस होता नहीं है। इसका मतलब ये नहीं है कि आप सिस को जेड बोलेंगे, ट्रांस को ई बोलेंगे, ऐसा कभी नहीं होता। इसमें देखो एक एग्जाम्पल मैंने दिया है, इससे आप इसको समझ सकते हैं कि ये एक डबल बॉन्ड वाला कार्बन है, इधर यहाँ पर सी एच थ्री, तो ये इधर यहाँ पर C H three C H two, तो यहाँ पर देखिए वन कार्बन पे दूसरा कार्बन, तो इसको देंगे हाईएस्ट प्रायोरिटी वन, इसको देंगे लोएस्ट प्रायोरिटी। उसके बाद इस पे देखिए कार्बन है, इस पे क्या हाइड्रोजन, इसको देंगे हाईएस्ट प्रायोरिटी, इसको देंगे लोएस्ट प्रायोरिटी। तो अब देखिए आप कि दोनों हाईएस्ट प्रायोरिटी वाले ग्रुप क्या है, ऑपोजिट साइड में, तो इसको हम क्या कहेंगे, ई कहेंगे। लेकिन आपको ये भी पता है दोनों सेम ग्रुप क्या है, देखो सेम साइड में C S three C S three, इसको बोलते हैं सिस, तो सिस वाला यहाँ पर ई भी तो है। जनरली सिस वाला यदि अपन देखते हैं कि जेड का मीन्स क्या है, सेम साइड वाला, तो आप इसमें सिस को जेड करते हैं, लेकिन यहाँ पे सिस ई भी आ रहा है। अब देखिए सिस जेड भी आएगा, कैसे देखो ये C S three C S three क्या है, सेम साइड में, तो इसको बोलेंगे सिस, लेकिन आप देखिए इसमें हाईएस्ट प्रायोरिटी ये वन, ये टू, इसमें हाईएस्ट प्रायोरिटी वन और ये हो जाएगा टू, तो यहाँ पर दोनों हाईएस्ट प्रायोरिटी वाले ग्रुप क्या है, सेम साइड में, तो इसको हम जेड भी देंगे। तो सिस वाला ई भी होता है, जेड भी होता है, तो cis trans E Z isomerism में कोई फिक्स रिलेशनशिप नहीं होता है, तो ये कोई सा भी हो सकता है, सिस वाला ई भी हो सकता है, जेड भी हो सकता है, ट्रांस वाला भी ई भी हो सकता है और जेड भी हो सकता है, डिपेंड करता है कॉन्फ़िगरेशन या मॉलिक्यूल पर। इसके बाद देखिए हम बात करते हैं Syn-Anti isomerism की। तो सिन का मीन्स क्या है, सिस जैसा, एंटी का मीन्स क्या होता है, ट्रांस जैसा। तो यहाँ पे दो टाइप के कंपाउंड्स में ये Syn-Anti isomerism मिलेगी। एक तो होता है एजा कंपाउंड, एक होता है इसके अंदर ऑक्सिम। एजो कंपाउंड आप जानते हैं, एजो कंपाउंड का मीन्स क्या होता है, जहां पर N double bond N group, so this is the azo compound. Oxime के अंदर क्या मतलब, आपने देखा होगा जब भी आप एल्डिहाइड, जैसे मान लीजिएगा ये वाला ग्रुप है एल्डिहाइड, इसकी आप रिएक्शन या कार्बोनिल ग्रुप है, इसकी रिएक्शन करवाते हैं हाइड्रोक्सिल अमीन के साथ, तो आप देखिए यहाँ से वाटर मॉलिक्यूल रिमूव हो जाएगा, उसके बाद ये डबल बॉन्ड के साथ NOH कनेक्ट होगा, इसको हम कहेंगे ऑक्सिम कहेंगे। अब ये दो टाइप के होते हैं, एक तो होता है एल्डोक्सिम, एक कीटोक्सिम। यदि ये एल्डिहाइड वाला ग्रुप था उसकी आप इसने हाइड्रोक्सिल अमीन के साथ रिएक्शन करवाई तो बनेगा एल्डोक्सिम, और यदि ये कीटोन है और कीटोन के साथ यदि आप हाइड्रोक्सिल अमीन की रिएक्शन करवाते हैं तो इससे क्या बनता है, कीटोक्सिम बनता है। ये आपको पता है, इस टाइप से इसको आप समझ सकते हैं। तो एजा कंपाउंड्स और ऑक्सिम दोनों कंपाउंड्स के अंदर Syn-Anti isomerism मिलेगी। अब हम सबसे पहले डिस्कस करेंगे कि एजा कंपाउंड या एजो कंपाउंड में किस टाइप से होती है।
अब आपको पता होगा एजो कंपाउंड में ऐसा होता है R N double bond N R, यहाँ पर क्या होगा, लोन पेयर होगा। तो देखिए यहाँ पर लोन पेयर है तो लोन पेयर भी इसके अंदर अवेलेबल होगा। तो अब हम क्या करेंगे, यदि दोनों लोन पेयर सेम साइड में तो इसे सिन कहेंगे, और यदि दोनों लेन पर लोन पेयर ऑपोजिट साइड में तो इसको हम क्या बोलेंगे, एंटी कहेंगे। ये आपको पता होना चाहिए। तो आप देखिए यहाँ पर दोनों लोन पेयर क्या है सेम साइड में तो इसको सिन बोला, दोनों लोन पेयर क्या ऑपोजिट साइड में इसको आपने क्या बोला, एंटी बोला। ये दोनों आर आर, ये आर आर डैश, ये क्या है ऑपोजिट साइड है इसके अंदर। तो यहाँ पर लोन पेयर का कंसेप्ट होगा, लोन पेयर आपको सेम साइड में नजर आ रहे हैं तो सिन है, और लोन पेयर आपको ऑपोजिट साइड में नजर आ रहे हैं तो इसको हम बोलेंगे एंटी आइसोमर कहेंगे। ये एजा में होता है। अब हम बात करते हैं ऑक्सिम की। तो ऑक्सिम में देखिएगा दो टाइप से ऑक्सिम होते हैं, एक तो होता है एल्डोक्सिम, एक होता है कीटोक्सिम। एल्डोक्सिम में पहला कौन सा है, फॉर्मल्डिऑक्सिम, मतलब क्या है दोनों यहाँ पर एच अवेलेबल है। आपको पता होगा ये होता है फॉर्मल्डिहाइड। इसकी जब आप हाइड्रोक्सिल अमीन के साथ रिएक्शन करवाएंगे तो आप देखेंगे यहाँ पर वाटर मॉलिक्यूल रिमूव हो जाएगा और ये H H C double bond N O H, यहाँ पर क्या होता है, लोन पेयर होता है, क्या आपको पता है। अब हम क्या करेंगे इसके अंदर, ये फॉर्मल्डॉक्सिम में क्या दोनों एच है तो एक एच यहाँ पर ऑपोजिट में रहेगा। देखो आप ये लोन पेयर है, ये एच इसके क्या है सेम साइड में भी है, ये लोन पेयर है और साथ में यहाँ पर क्या है एच, ये भी क्या ऑपोजिट साइड में भी है। अब साथ में ये एच ये OH दोनों क्या है ऑपोजिट साइड में, सेम साइड में भी है, और ये एच और ये OH क्या है ऑपोजिट साइड में भी है। तो यहाँ पर फॉर्मल्डॉक्सिम के अंदर Syn-Anti isomerism आपको नहीं मिलेगी क्योंकि यहाँ पर दोनों टाइप के ग्रुप्स बनने की पॉसिबिलिटी हो रही है। तो इसका मतलब इसके अलावा सपोज यहाँ पर एक ग्रुप सी एच थ्री हो जाता है तो यहाँ पर सी एच थ्री आ जाएगा। इस कंडीशन के अंदर यहाँ पर Syn-Anti isomerism हम शो कर सकते हैं। तो आप देखिएगा सबसे पहले यदि कार्बन एटम पर उपस्थित हाइड्रोजन और नाइट्रोजन, सॉरी कार्बन पर उपस्थित हाइड्रोजन और नाइट्रोजन पर उपस्थित OH ग्रुप सेम साइड में हो तो उसे सिन कहेंगे। यदि हाइड्रोजन और OH क्या है ऑपोजिट साइड में हो तो इसको हम क्या कहेंगे, एंटी आइसोमर कहेंगे। तो ध्यान देना यहाँ पर कार्बन वाला तो हाइड्रोजन, नाइट्रोजन वाला OH, ये दो कंसेप्ट काम कर रहे हैं। दोनों सेम साइड में है तो इसको सिन कहेंगे, और दोनों यदि मान लीजिएगा ऑपोजिट साइड में है OH ये, तो इसको हम क्या कहेंगे, एंटी कहेंगे। ये आपको पता होना चाहिए, ठीक है ना। दोबारा बोल रहा हूं, यदि कार्बन पर प्रेजेंट हाइड्रोजन, नाइट्रोजन पर प्रेजेंट OH दोनों सेम साइड में है तो उसे सिन कहेंगे, और हाइड्रोजन OH दोनों अपोजिट साइड में है तो इसको हम क्या कहेंगे, एंटी आइसोमर कहेंगे। अब आप देख सकते हैं यहाँ पर ये कार्बन है, ये नाइट्रोजन है। कार्बन पर present hydrogen, nitrogen present OH group दोनों क्या है सेम साइड में है। देखो दोनों सेम साइड में तो इसको सिन कहेंगे, और कार्बन पर present hydrogen, nitrogen present OH group दोनों अपोजिट साइड में तो इसको हम क्या कहेंगे, एंटी कहेंगे। इस टाइप से Syn-Anti isomer को हम शो करते हैं। इसके बाद देखिए कीटोक्सिम।
कीटोक्सिम में थोड़ा सा डिफरेंट होगा इसमें देखिए, इसमें geometrical isomerism के लिए कार्बन से जुड़े दोनों ग्रुप डिफरेंट होने चाहिए। इसका मतलब देखिए कीटोक्सिम का मतलब ये कीटोन बन जाएगा ना इस टाइप से, फिर कीटोन से आपने हाइड्रोक्सिल अमीन के साथ रिएक्शन करवाई तो ये यहाँ पर लोन पेयर आ जाएगा। अब देखिए जैसे मैंने फॉर्मल्डॉक्सिन में किया था कि फॉर्मल्डॉक्सिन के अंदर ये isomerism नहीं मिलती, अब इसमें क्या करेंगे, ये देखो ये दोनों ग्रुप यदि सेम है तो इसका मतलब यहाँ पर ये isomerism नहीं मिलेगी। इसका मतलब ये दोनों ग्रुप डिफरेंट डिफरेंट होने चाहिए इस टाइप से। जब ये दोनों ग्रुप डिफरेंट होंगे तो ही तो isomerism मिलेगी ना। तो अब देखिए इसका मतलब ये कीटोक्सिम के अंदर geometrical isomerism के लिए, Syn-Anti isomerism के लिए कार्बन से जुड़े हुए दोनों ग्रुप्स डिफरेंट डिफरेंट होने चाहिए। अब देखिए यदि हाई प्रायोरिटी वाले एल्काइल ग्रुप और OH ग्रुप, ध्यान देना स्मॉल से मतलब नहीं है, यदि हाई प्रायोरिटी वाले एल्काइल ग्रुप और OH ग्रुप सेम साइड में हो तो इसे सिन कहेंगे। यदि हाई प्रायोरिटी वाले एल्काइल ग्रुप और OH ग्रुप अपोजिट साइड में है तो इसको हम क्या कहेंगे, एंटी कहेंगे। ये आपको पता होना चाहिए। इसका मतलब हाई प्रायोरिटी वाला ग्रुप एल्काइल ग्रुप किस पर है, कार्बन पर है, और एन पर यहां पर क्या है, OH ग्रुप है। तो इसको यदि सेम साइड में तो इसको बोलेंगे सिन। यदि मान लीजिएगा हाई प्रायोरिटी वाला एल्काइल ग्रुप और ये नाइट्रोजन पर प्रेजेंट OH ग्रुप अपोजिट साइड में है तो इसको हम क्या कहेंगे, एंटी कहेंगे। ये बात आपको समझ में आनी चाहिए। अब एग्जाम्पल देखिए, यहां पर इसको वन नंबर देंगे, इसको आप सॉरी इसको वन नंबर, इसको टू नंबर देंगे। इसमें आपको पता है OH ग्रुप है तो हायर प्रायोरिटी वाला ये, क्योंकि यहाँ पर ओनली कार्बन के साथ हाइड्रोजन है, यहाँ कार्बन के साथ हाइड्रोजन भी हो साथ में कार्बन भी तो अवेलेबल है, तो इसको देंगे हाई प्रायोरिटी। तो ये वन हायर प्रायोरिटी वाला एल्काइल OH ग्रुप दोनों क्या अपोजिट साइड में, तो इसको कहेंगे एंटी। और ये यहाँ पर हाईएस्ट प्रायोरिटी वाला, ये लोवेस्ट प्रायोरिटी वाला, ये दोनों क्या है, हायर प्रायोरिटी वाला और नाइट्रोजन वाला OH दोनों क्या अपोजिट साइड में नहीं है, यहाँ पे सेम साइड में है। पहले वाले में अपोजिट साइड में थे तो इसको एंटी बोला, अब क्या है सेम साइड में तो इसको हम बोलेंगे सिन बोलेंगे, तो यहाँ पर हो जाएगा सिन। आई थिंक आप समझ रहे हैं इस चीज को। अब नोट देखिए इसके अंदर आप समझिए थोड़ा सा इसको आप। साइक्लोप्रोपेन में साइक्लिक स्ट्रक्चर के कारण सिंगल बॉन्ड का रोटेशन नहीं हो पाता है, इसलिए इसमें भी cis trans isomerism मिलेगी। अब देखिए ये साइक्लोप्रोपेन है, अब यहाँ पर ये कार्बन और ये कार्बन, इसके साथ ये H C O H, H C O H यहाँ पर अटैच है। यहाँ पर क्या है, साइक्लिक स्ट्रक्चर है। साइक्लिक स्ट्रक्चर से क्या होगा, ये वाला सपोज आपने इस कार्बन को फिक्स किया तो इसको आप रोटेट नहीं कर सकते।
क्योंकि इसके अंदर क्या होगा, ये वाला बॉन्ड ब्रेक हो जाएगा रोटेट करने से। इसका मतलब साइक्लोप्रोपेन रिंग में साइक्लिक स्ट्रक्चर होने के कारण सिंगल सिंगल बॉन्ड का रोटेशन नहीं होता है, जबकि हम कार्बन कार्बन डबल बॉन्ड वाले एल्कीन के अंदर क्या कर रहे थे, डबल बॉन्ड का रोटेशन भी रेस्ट्रिक्टेड था, प्रतिबंधित घूर्णन था, इसलिए यहाँ पर cis trans isomerism मिली थी। तो इसी टाइप से साइक्लोप्रोपेन रिंग में भी क्या होता है, cis trans isomerism मिलेगी। तो इसमें देखिएगा दोनों सेम ग्रुप सेम साइड में है तो सिस, और दोनों सेम ग्रुप ऑपोजिट साइड में तो इसको हम बोलेंगे ट्रांस बोलेंगे। इस टाइप से आप साइक्लोप्रोपेन में cis trans isomerism को शो कर सकते हैं। आई थिंक क्लियर है। तो आज के लेक्चर में हमने डिस्कस किया है cis trans isomerism को, जहां हमने इसके थ्री टाइप्स डिस्कस किए थे। जैसे कि हम बात करते हैं cis trans, Syn-Anti और ईजेड। तो तीनों टाइप के आइसोमर्स को हमने डिस्कस किया है Geometrical isomerism में। आई थिंक आपको इस समझ में आएगा। इस वीडियो को प्लीज जरूर आप स्टार्टिंग से लेकर एंड तक वॉच कीजिएगा, तभी आपको कोई टॉपिक समझ में आएगा। बीच में स्किप ना करें। और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। और यदि आपके जो भी नॉन है जो पढ़ाई कर रहे हैं अभी, जिसके साइंस है, केमिस्ट्री है, तो उनको भी आप शेयर करें, अपने ग्रुप्स में शेयर करें। और हमारा टेलीग्राम चैनल भी आप ज्वाइन कर सकते हैं, जिसका भी मैंने लिंक इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने पेस्ट कर दिया है, तो वहां से भी आप डिस्कशन कर सकते हैं। यदि आपको कुछ नोट्स की रिक्वायरमेंट हो तो आप बोल सकते हैं, आपको पीडीएफ वगैरह वहां पर शेयर की जाएगी। तो देखते रहिए chemistry plus academy और पढ़ते रहिए chemistry. Thank you so much.